Tech study channel पर आप सभी का स्वागत है। आज इस वीडियो में हम एक welder trade theory का मॉडल पेपर करेंगे, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को हमने आपके सिलेबस से चूज किया है। पूरे सिलेबस से हमने इसमें क्वेश्चंस को चूज किया, जो कि अगर आप ncvt या scvt के एग्जाम में बैठने जा रहे हैं या अगर आप rrb या ncl exam की तैयारी कर रहे हैं वेल्डर ट्रेड से रिलेटेड, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। अगर आप ncvt cbt के एग्जाम में बैठ रहे हैं तो इसमें से बहुत से क्वेश्चंस आपके एग्जाम पेपर में मैच करने वाले हैं। इससे पहले वेल्डर के तीन मॉडल पेपर हम बना चुके हैं, जिनकी लिंक हमने यहाँ पे दे दी है आई बटन पे। साथ ही हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दे दी, वहाँ से आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। वो वीडियोज पूरी तरह से हिंदी में थे, तो बहुत सारी चैनल पे डिमांड आई कि आ, कुछ इंग्लिश में वीडियो चाहिए, तो ये वीडियो हमने इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में प्रिपेयर किया है। तो आइए शुरू करते हैं। यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, देखते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, which operation is to remove burrs from a plate after cutting. काटने के बाद, मतलब कोई प्लेट है उस पर आपने कटिंग की, उसके बाद वहाँ से बर्स निकालने के लिए आप कौन सा ऑपरेशन करते हैं? ब्रशिंग, फाइलिंग, स्क्रैपिंग या चीजलिंग। तो बर्स को निकालने के लिए हम क्या करते हैं? फाइल से फाइलिंग करते हैं। क्वेश्चन नंबर दो है, which is use for handling hot jobs. इसमें किसका प्रयोग गर्म जॉब को पकड़ने के लिए किया जाता है? ठीक, तो गर्म जॉब को पकड़ने के लिए हम यूज करते हैं टोंग्स यानी चिमटा। ये वीडियो थोड़ा सा लंबा होगा क्योंकि कुछ क्वेश्चंस जो होंगे उनकी हम एक्सप्लेनेशन भी आपको देंगे इसमें, तो वीडियो आप अंतिम तक देखिएगा और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ आपको हमेशा देखने के लिए मिल जाया करेंगी। क्वेश्चन नंबर थ्री है, which of the following injury is common in gas welding. यानी गैस वेल्डिंग में कौन सी इंजरी, कैसी चोट सबसे ज़्यादा आम बात होती है? इलेक्ट्रिक शॉक गैस वेल्डिंग में नहीं हो सकता। Burns due to flame, bleeding due to cut injury या injury by hot flying particles. Right answer होगा आपका बर्न्स ड्यू टू फ्लेम, यानी फ्लेम के कारण आप गैस वेल्डिंग करते टाइम जल सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, how many pressure gauges are in regulator gas welding plant. Gas welding में जो हम प्रेशर रेगुलेटर यूज़ करते हैं ऑक्सीजन और एसिटिलीन सिलेंडर के ऊपर, उसमें कितने प्रेशर गेज होते हैं? ठीक, one pressure gauge, two pressure gauge, three pressure gauge या फोर प्रेशर गेज। राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन, तो राइट आंसर आपका option D, four pressure gauge. ठीक, यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होने का है। एक सिलेंडर पे एक प्रेशर रेगुलेटर लगता है जिसमें दो प्रेशर गेज होते हैं, तो दो सिलेंडर से आपके ऑक्सीजन और एसिटिलीन या जो भी आप अन्य गैस यूज कर रहे हैं तो वहाँ पे आपके चार प्रेशर रेगुलेटर होंगे। दो इसमें से लो प्रेशर गेज होते हैं और दो हाई प्रेशर गेज होते हैं, जो कि सिलेंडर का प्रेशर बताते हैं, और जो लो प्रेशर गेज होते हैं आउटपुट प्रेशर बताते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव है, what what is to be placed at the root of a weld to contain the molten metal. यानी अगर आप वेल्ड कर रहे हैं तो मोल्टन मेटल को कंटेन रखने के लिए, शामिल करने के लिए आप वेल्ड की रूट में क्या रखते हैं? तो जो वेल्ड की रूट में रखते हैं हम उसको बोलते हैं बैकिंग या बैकिंग प्लेट। ठीक है, राइट आंसर आपका option B, backing plate.
backing. Question number six है, which is the method to control backfire while welding. Backfire जो कि आपकी गैस वेल्डिंग में एक दोष होता है, ठीक, उसको हम कंट्रोल करने के लिए कौन सी विधि अपनाते हैं? Close oxygen control valve, close oxy acetylene close acetylene control valve, first close the oxygen cylinder valve, first close the acetylene cylinder valve. ठीक है, तो बैकफायर ना हो उसके लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम ऑक्सीजन को बंद करते हैं, close oxygen control valve. Question number seven है, which type of welding is done by a small hand weld gun with a non consumable electrodes. कौन सी वेल्डिंग है इसमें से जो नॉन कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड के प्रयोग से की जाती है? एस एम ए डब्ल्यू यानी shielded metal arc welding, G M A W यानी गैस मेटल आर्क वेल्डिंग या जिसको हम मिग वेल्डिंग बोलते हैं, जी टी ए डब्ल्यू यानी गैस टंगस्टन आर्क वेल्डिंग जिसको हम टिग वेल्डिंग बोलते हैं, या इंडक्शन वेल्डिंग। तो राइट आंसर आपका option D, gas tungsten arc welding. यहाँ पे हम एक टंगस्टन का इलेक्ट्रोड यूज करते हैं आर्क बनाने के लिए जो कि नॉन कंज्यूमेबल होता है।
चैनल पर अगर आप नए हैं तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही आप चैनल के नाम पर क्लिक करके प्लेलिस्ट में जाके आप सभी ट्रेडों के वीडियोस देख सकते हैं। जैसा कि आप प्लेलिस्ट पे क्लिक करेंगे आपको दिख जाएगा, देखिए MMB trade theory, RAC trade theory, COPA trade theory, electrician, plumber, welder, employability skill, ये सभी वीडियोज आपको चैनल पर मिल जाएंगे। साथ ही आपको ITI की अपडेट्स भी मिलती रहेंगी।
क्वेश्चन नंबर एट है, which is a resistance welding method. इनमें से रेजिस्टेंस वेल्डिंग यानी प्रतिरोध वेल्डिंग की विधि कौन सी है? Spot welding, forge welding, thermite welding या एक्सप्लोसिव वेल्डिंग। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए, स्पॉट वेल्डिंग। प्रतिरोध वेल्डिंग दो होती है, एक स्पॉट वेल्डिंग और एक होती है आपकी सीम वेल्डिंग। जो कॉन्टिन्यूअस स्पॉट वेल्डिंग होता है उसको हम बोलते हैं सीम वेल्डिंग। इसमें एक क्वेश्चन और पुटअप होता है कभी कभी, कौन से वेल्डिंग में आपके राउंड में इलेक्ट्रोड यूज होते हैं, मतलब वो सर्कुलर डिस्क टाइप के होते हैं, तो वो होता है आपका right answer seam welding. Question number nine है, what is the purpose of providing root gap. ठीक, रूट गैप प्रदान करने का क्या उद्देश्य है? To avoid cracking, to avoid porosity यानी पोरोसिटी से बचने के लिए, टू अवॉइड डिस्टॉर्शन या to increase depth of penetration. तो रूट गैप का मेन पर्पज ही होता है to increase depth of penetration, इसीलिए हम रूट गैप देते हैं कि जो हमारी पेनिट्रेशन है वो ज़्यादा हो। क्वेश्चन नंबर टेन है, which safety device is fitted to avoid explosion of acetylene generator due to high pressure. उच्च दाब के कारण एसिटिलीन जनरेटर के विस्फोट से बचने के लिए कौन सा सुरक्षा उपकरण लगाते हैं? तो यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा हाइड्रोलिक बैक प्रेशर वाल्व। जो हम एक hydraulic back pressure valve use करते हैं, ये हाई प्रेशर पे एसिटिलीन जनरेटर ना एक्सप्लोड हो, ना फटे, इस वजह से हम इसको यूज करते हैं। Question number eleven है, which type of transformer used in arc welding. ठीक, आर्क वेल्डिंग में किस तरह का ट्रांसफार्मर यूज करते हैं? तो आर्क वेल्डिंग में हम हमेशा स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर यूज करते हैं, जो कि एसी वोल्टेज, सारे ट्रांसफार्मर सिर्फ और सिर्फ एसी वोल्टेज पे काम करते हैं। स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर का काम होता है कि आने वाली जो वोल्टेज है उसको लो करना और करंट को बढ़ाना।
क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, which one of the following is use to convert AC to DC supply in a welding machine. ठीक, एक वेल्डिंग मशीन में एसी से डीसी सप्लाई में परिवर्तित करने के लिए किसका उपयोग करते हैं? तो वो होता है आपका रेक्टिफायर सेट। ये एसी से डीसी में कन्वर्ट करता है सप्लाई को। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, how much current should be set to weld a ten M M thick plates by arc welding. Arc welding से आप अगर एक दस मिलीमीटर मोटी मोटी प्लेट को वेल्ड करने जा रहे हैं तो आपको करंट कितना रखना चाहिए? तो वो करंट होना चाहिए आपका 110 एम्पियर। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, what should be the angle for a double bevel butt joint. What should be the angle for a double bevel butt joint. तो जो डबल बेवल बट जॉइंट के लिए एंगल होना चाहिए वो होता है आपका 45 degree, option A 45 degree. Question number fifteen है, what is defined as vertical position of groove welding. जो ग्रूव वेल्डिंग है यहाँ पे आप जी देख रहे होंगे, जो ग्रूव वेल्डिंग होता है उसमें हम जी लिखते हैं और जो फिलेट वेल्डिंग होता है उसमें हम एफ से उसको डिनोट करते हैं। ठीक, तो ग्रूव वेल्डिंग में जैसे वन जी है इसका मतलब flat position, two G means horizontal position, three G means vertical position. ठीक, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा थ्री जी। ठीक है, जहाँ भी वर्टिकल पोजीशन को हम डिफाइन कर रहे हैं ग्रूव वेल्डिंग में तो क्या हो गया आपका थ्री जी। यही अगर फिलेट वेल्डिंग होता तो इसको हम थ्री एफ बोलते। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है, which type of polarity used in aluminium welding. Aluminium welding में हम किस प्रकार की पोलरिटी का यूज करते हैं? तो पोलरिटी दो तरह की होती है, एक होती है स्ट्रेट पोलरिटी और एक होती है रिवर्स पोलरिटी, जो कि सिर्फ और सिर्फ डीसी वेल्डिंग मशीन्स में पाई जाती है। ठीक, तो यहाँ पे हम क्या यूज करेंगे एल्यूमिनियम के केस में? रिवर्स पोलरिटी यानी विपरीत ध्रुवता। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, which type of polarity used in welding non ferrous metal. ध्यान दीजिए, नॉन फेरस मेटल इनकी वेल्डिंग हम एसी वेल्डिंग ट्रांसफार्मर से नहीं कर सकते। तो यहाँ पे हम किस टाइप की पोलरिटी यूज करेंगे? आपके देखिए चार ऑप्शन हैं, AC transformer, reverse polarity, straight polarity, DC motor generator. तो जैसा कि इसमें पोलरिटी पूछा है तो दो आंसर आपका ऑप्शन ए और ऑप्शन डी तो पहले ही गलत हो जाता है। बी और सी में से एक सही होगा, वो है आपका reverse polarity. Non ferrous metals की वेल्डिंग करने के लिए हम कौन सी पोलरिटी यूज करेंगे? Reverse polarity. Question number eighteen है, what should be the angle of electrode in horizontal position welding. Horizontal position welding में इलेक्ट्रोड का एंगल कितना होना चाहिए? तो वो होता है आपका seventy to eighty degree. Question number nineteen है, which defect will occur when the equipment is charge for AC to DC supply in arc welding. एक आर्क वेल्डिंग में अगर उपकरण को हम एसी से डीसी में बदलें तो कौन सा दोष होगा? तो एसी वेल्डिंग का एक सबसे बड़ा एडवांटेज होता है इसमें आर्क ब्लो का दोष नहीं होता है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका डीसी वेल्डिंग में कन्वर्ट करने पे आर्क ब्लो का दोष आ सकता है। तो राइट आंसर आपका option A arc blow.
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, what is the defect in the weld joint shown in figure. ये फिगर देख के आप देख रहे होंगे वेल्ड का आपका जो पेनिट्रेशन है वो नीचे तक नहीं गया है, नीचे तक वेल्ड नहीं हुआ है, यहाँ हम कम करंट पे हमने वेल्डिंग की होगी, ठीक है, रूट गैप प्रॉपर नहीं रखा होगा। तो राइट आंसर आपका option D, lack of penetration यानी पेनिट्रेशन की कमी, ये एक वेल्डिंग का दोष है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, which metal is welding process is subjected to weld decay defect. ठीक, वेल्डिंग प्रक्रिया में किस धातु को वेल्ड क्षय दोष के अधीन किया जाता है? तो जो वेल्ड डिके डिफेक्ट के अंतर्गत हम वेल्डिंग करते हैं उससे सब्जेक्टेड रहता है, वो होता है आपका स्टेनलेस स्टील यानी S S, option D stainless steel. Question number twenty two है, what is the root run. Root run क्या है, यहाँ पे ध्यान दीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। तो रूट रन जो होता है आपका होता है the first run is root run. जो भी आप पहला रन करते हैं वेल्डिंग करते टाइम वही आपका रूट रन होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है, what is the process of heating steel to specific temperature and cooling suddenly. यानी एक स्टील को हम उसके स्पेसिफिक टेम्परेचर तक गर्म करते हैं और अचानक से अगर ठंडा करें तो उस प्रक्रिया को हम क्या बोलेंगे? तो उस प्रक्रिया को हम बोलते हैं quenching, option D quenching. Question number twenty four है, what is the main function of the flux coating in electrodes. Electrode में फ्लक्स कोटिंग का मेन कार्य यानी मुख्य फंक्शन क्या होता है? तो फ्लक्स कोटिंग का जो मेन फंक्शन होता है किसी भी इलेक्ट्रोड में वो होता है आपका to stabilise the arc. Arc को स्थिर रखना उसका मेन पर्पज या मेन फंक्शन होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है, which filler rod to be used for gas welding aluminium. अगर हम एल्यूमिनियम की गैस वेल्डिंग करने जा रहे हैं फिलर रॉड कौन सा यूज होगा? तो एल्यूमिनियम के केस में जो फिलर रॉड यूज होता होता है pure aluminium, five percent silicon aluminium alloy. ठीक, राइट आंसर आपका ऑप्शन डी प्योर एल्यूमिनियम साथ में पाँच परसेंट यानी five percent silicon aluminium alloy, aluminium और सिलिकन की एक मिश्र धातु साथ में pure aluminium. Question number twenty six, what is the defect due to non cleaning the surface before welding. आप वेल्डिंग करने जा रहे हैं, सरफेस को आपने क्लीन नहीं किया पहले से, तो क्या दोष आ सकता है उससे? तो उससे जो दोष आएगा वो होगा आपका सरफेस पोरोसिटी, सतह सरंध्रता। ठीक है, सरफेस पे आपके पोरोसिटी का दोष आएगा अगर आपने सरफेस को प्रॉपरली क्लीन नहीं किया तो। Question number twenty seven, what type of defect will occur due to evaporation of the trapped gas from the liquid metal. आपने वेल्डिंग कर दी, जो अगर उसमें कोई गैस फंसी हुई है लिक्विड मेटल में तो किस प्रकार का दोष होगा उसके वाष्पीकरण के बाद? जब भी आपका मेटल ठंडा होगा तो गैस बाहर निकलना चाहेगी और गैस जब बाहर निकलेगी तो आपका पोरोसिटी का दोष होगा। क्या होगा? सरंध्रता या पोरोसिटी का दोष आपकी वेल्डिंग में उत्पन्न होगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, how many stages are there in visual inspection in N D T. N D T means non destructive test. इसमें अगर हम इंस्पेक्शन करने जा रहे हैं तो कितनी स्टेजेज होती हैं इसकी? तो इसकी टोटल स्टेज होती हैं थ्री। राइट आंसर आपका option B, three stages. Question number twenty nine, what is the N D T method using sound as a source. इसमें से एन डी टी यानी नॉन डिस्ट्रक्टिव मेथड कौन सा है जिसमें हम साउंड को एज ए सोर्स यूज करते हैं इंस्पेक्शन करने के लिए? ठीक, तो वो है आपका stethoscopic test, option C stethoscopic test.
क्वेश्चन नंबर थर्टी है, what is the test in which the weld quality is tested without destroying the job. वो कौन सा टेस्ट है जिसमें जॉब को नष्ट किए बिना वेल्ड की क्वालिटी का हम निरीक्षण कर लेते हैं, तो उसी को हम कहते हैं नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट या एनडीटी। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है, what is the name of the part marked as X in the G M A W यानी गैस मेटल आर्क वेल्डिंग यानी MIG welding wire feed unit. ये वायर फीड यूनिट है, इसमें जो एक्स से इंडिकेट किया गया है इसको हम क्या कहते हैं, तो ये है आपका idler gear, option C idler gear. Question number thirty two है, what is the angle marked as X in the fillet weld shown. ये जो एंगल आपको दिख रहा है, जो एक्स यहाँ पे मार्क किया हुआ है, ये आपको ये दिखाना है ये क्या है, तो इसको हम बोलते हैं डायरेक्शन ऑफ ट्रैवल। यहाँ क्वेश्चन थोड़ा सा मिस्टेक है, ये डायरेक्शन ऑफ ट्रैवल, ये एरो जो है ये डिनोट कर रहा है direction of travel. Question number thirty three, which is the process to paint with particles by electrostatic charging. इसमें से कौन सा प्रोसेस है जिसमें हम इलेक्ट्रोस्टैटिक चार्जिंग द्वारा पार्टिकल्स के साथ पेंट करते हैं, यानी पाउडर के साथ पेंट करते हैं, उसको हम बोलते हैं पाउडर कोटिंग। राइट आंसर आपका ऑप्शन बी पाउडर कोटिंग। यहाँ कंफ्यूज नहीं होना है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग पे टिक नहीं करना है, वो राइट आंसर आपका नहीं है। Question number thirty four, how the filler wire is fed in the G M A W welding process. जो जी एम ए डब्ल्यू यानी गैस मेटल आर्क वेल्डिंग यानी मिग वेल्डिंग प्रोसेस है, उसमें जो फिलर रॉड हम फीड करते हैं वो होता है ऑटोमेटिकली, हमको सिर्फ गन को मैनुअली चलाना होता है। इस तरह से एक सेमी ऑटोमेटिक प्रक्रिया होती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव है, which welding process is done by chemical reaction between a metal oxide and metal. ऐसी कौन सी वेल्डिंग है जो मेटल ऑक्साइड और मेटल के बीच एक रासायनिक प्रतिक्रिया यानी केमिकल रिएक्शन से होती है, तो उसी को हम बोलते हैं थर्मिट वेल्डिंग, जो रेलवे ट्रैक्स की वेल्डिंग करने के लिए जनरली यूज की जाती है। Question number thirty six है, what are the types of joint in friction welding. Friction welding में जॉइंट के प्रकार क्या हैं, तो फ्रिक्शन वेल्डिंग में हम आमने सामने दो पार्ट्स को आपस में फ्रिक्शन करके यानी यांत्रिक ऊर्जा जो है हीट में कन्वर्ट होती है उससे हम वेल्ड करते हैं, तो उससे आप सिर्फ बट जॉइंट आमने सामने रखकर ही जॉइंट बना सकते हैं, वो भी दोनों मेटल सिमिलर होने चाहिए। Question number thirty seven, what is the name of the part marked as X in the laser beam welding. ये आपका लेजर बीम वेल्डिंग है, इसमें जो एक्स पार्ट है इसको आपको बताना है क्या है, तो जो एक्स पार्ट है वो होता है आपका रूबी रॉड, ठीक, option B ruby rod. Question number thirty eight है, which welding process does not require the supply of external heat. किस वेल्डिंग प्रक्रिया में हमको बाहरी ऊष्मा की आवश्यकता नहीं होती है, तो ये है आपकी फ्रिक्शन वेल्डिंग, क्योंकि इसमें हम बाहर से कोई हीट नहीं देते हैं, इसमें जो फ्रिक्शनल हीट होती है वही कन्वर्ट होके वेल्ड करती है। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, which electrode is use to produce arc in G T A W process. Gas tungsten arc welding process में किस तरह का इलेक्ट्रोड है जिसका हम उपयोग करते हैं आर्क बनाने के लिए, तो राइट आंसर आपका tungsten electrode.
क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, which electrode is movable in spot welding. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। स्पॉट वेल्डिंग में कौन सा इलेक्ट्रोड घूमने वाला होता है, मूवेबल होता है? तो जो अपर इलेक्ट्रोड होता है स्पॉट वेल्डिंग मशीन में वो हमेशा मूवेबल इलेक्ट्रोड होता है, और जो लोअर इलेक्ट्रोड होता है वो आपका लोअर वाला इलेक्ट्रोड फिक्स होता है। राइट आंसर आपका ऑप्शन सी अपर इलेक्ट्रोड। ठीक, तो ये फोर्टी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे आपके welder trade theory के लिए। अगर आप वेल्डर से, आ, welder ट्रेड से हैं, आप सी I T S या ITI या अगर आप कोई कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए वीडियो बहुत हेल्पफुल होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर जरूर कीजिए। साथ ही अगर आपको किसी भी और टॉपिक पे वीडियो चाहिए या कोई सजेशन है आपका तो आप हमको कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। लाइव क्लासेज आपको चाहिए वो भी आप कमेंट करके हमको बता सकते हैं, तो ज़रूर हम लाइव क्लास ऑर्गेनाइज करेंगे यूट्यूब पे आपके लिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए, साथ में बेल आइकन हिट कर लीजिए, जिससे कि जो भी नई वीडियो आए वो आपसे मिस ना हो, उसकी अपडेट आपको मिलती रहे। Thank you.